Hello, welcome back to my channel Desi Chef and Vlogs. आशा करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे और बहुत ही मस्त होंगे। तो आज की रेसिपी होने वाली है राजस्थान की फेमस gattekisabzi, वो भी बिल्कुल नए तरीके की। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन दबा दें और लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो आइए चलिए देखते हैं इसे बनाना कैसा है। इसे बनाने के लिए एक कढ़ाई को हम गरम करके इसमें दो टेबल स्पून ऑयल ले लेंगे। तो ये मैंने कच्ची घानी सरसों का तेल लिया है। इसमें डाल देंगे थोड़ा जीरा, एक तेज़पत्ता, थोड़ी दालचीनी, एक हरी इलायची और दो लौंग। इसका हम इसमें तड़का लगा देंगे और आधा चम्मच डाल देंगे हींग का पाउडर। अब इसमें डाल देंगे कटी हुई प्याज और ये एक बड़ी साइज़ की प्याज है, इसे अच्छी तरह से हम भून लेंगे। और इसके बाद हम डालेंगे एक चम्मच लहसुन का पेस्ट और इसे भी अच्छी तरह से भून लेंगे। और इसके बाद हम बाकी के मसालों को ऐड करेंगे। तो पहले लहसुन को आइए भून लेते हैं। अब लहसुन भून चुकी है और इसमें अब हम डालेंगे मसाले। तो मसालों में मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर आधी चम्मच, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर और चौथाई चम्मच गरम मसाला। अब इन सब मसालों को हम थोड़ा सा पानी डाल के अच्छी तरह से भून लेंगे। तो सारे मसालों को देखिए इस तरह से हम अच्छी तरह से चलाते हुए भून लेंगे और इसे बिल्कुल आप स्लो आंच में भूनें ताकि मसाले अच्छी तरह से भूनें। मसालों के ऊपर हमें ऑयल दिख रहा है, मतलब मसाले भून के तैयार हो चुके हैं। तो अब इस स्टेज पे हम इसमें डाल देंगे टोमेटो प्यूरी और टोमेटो प्यूरी डाल के भी हम इसे हल्का सा भूनेंगे। और ये देखिए टोमेटो प्यूरी डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और जब तक ये टमाटर भून के तैयार होगा तब तक हमारे गट्टे भी बन के तैयार हो जाएँगे, मतलब हमें इसे अलग से उबालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इस तरह से हमारी सब्जी बहुत ही जल्द बन के तैयार हो जाएगी। तो आइए चलिए गट्टे की तैयारी करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए बेसन। तो ये चार चम्मच बेसन में मैंने डाल दिया है थोड़ा सा अजवाइन, स्वाद अनुसार डालेंगे नमक, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर। थोड़ी सी डाल देंगे कटी हुई प्याज और अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा लहसुन का पेस्ट। और अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो याद रखिएगा ज़्यादा पानी ना डालें। ये देखिए ये कुछ इस तरह का हमें तैयार करना है, ये आप देख सकते हैं। और इसके बाद हम एक इस तरह का प्लेट ले लेंगे। आप चाहें तो इसे कटोरी में भी रख सकते हैं, लेकिन प्लेट में ये अच्छी तरह से स्प्रेड होगा और जल्दी पक के तैयार होगा।
तो प्लेट को आप अच्छी तरह से ग्रीस कर लें ऑयल से और उसके बाद इसमें इस बेसन के मिक्सचर को हम डाल देंगे। तो ये देखिए, डालने के बाद इसे अच्छी तरह से आप टैप कर लें ताकि ये अच्छी तरह से फ्लैट हो जाए, हर जगह पहुँच जाए। और उसके बाद जो हमने मसाला भून के तैयार किया था ना, उसके बीच में देखिए इस तरह का एक स्टैंड रख लेंगे और उस स्टैंड के ऊपर आप इस प्लेट को आराम से रख दें और ऊपर से ढक्कन से ढक देंगे। ये टमाटर के पकने के साथ साथ हमारी बेसन भी पक के तैयार हो जाएगी। तो देखिए अब ये पाँच मिनट बाद बेसन पक चुकी है और टमाटर भी पक चुके हैं, क्योंकि देखिए आपको ऑयल ऊपर दिख रहा होगा। ये देखिए टमाटर भी पक गया है। तो मतलब मसाले पकते पकते ही हमारी बेसन भी पक के तैयार हो गई। हमें अलग से इसे बॉईल करके काट के बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप इस तरह से बनाइएगा, आपका बहुत सारा समय बचेगा
और साथ ही साथ गैस की भी बचत होगी।
और इतनी टेस्टी सब्ज़ी बन के तैयार हो जाएगी। तो देखा आपने, सिर्फ चार चम्मच बेसन से हमने पूरे घर के लिए कितनी स्वादिष्ट
gattekisabzi तैयार कर ली है और वो भी बिल्कुल नए तरीके से। तो आप भी इस तरह से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, इसमें आपका बहुत सारा समय बचेगा। तो ये देखिए इस तरह से पीस काट लेंगे और ये देखिए बेसन परफेक्टली पक चुका है। और अब हमें बस कुछ नहीं करना है, हमारा मसाला तो पक के भून के रेडी था, बस इसमें हमें कटे हुए पीसेस को डाल देना है। तो आप अपने।
पसंद के अनुसार किसी भी शेप में बेसन को काट के तैयार कर सकते हैं। मैंने बर्फ़ी के शेप में काटी थी, आप अपनी पसंद का कोई भी शेप काट सकते हैं। और ये देखिए अब हम इसमें थोड़ा सा पानी मिला के इसे अच्छी तरह से दो मिनट तक और खौल आने तक इसे पकने देंगे ताकि बेसन में अच्छी तरह से मसाले कोट हो जाएं। और बस दो मिनट तक और पकाने के बाद हमारी सब्जी हो गई है बिल्कुल रेडी। तो आइए चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। इसके साथ आप पूड़ी, चपाती या राइस सर्व कर सकते हैं। ये सबके साथ ही बहुत ही अच्छा टेस्टी लगता है। तो आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस मेरे चैनल पे हैं, आप ज़रूर से चेकआउट करिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।